हाय फ्रेंड्स, एनीमिया या खून की कमी एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। जब हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स जो हमारी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करते हैं, उनका उत्पादन हमारी हड्डियों में कम हो जाता है, तो हमारा शरीर एनीमिया या खून की कमी से ग्रस्त हो जाता है। सर्वे के अनुसार भारत में एनीमिया या खून की कमी से ग्रस्त लोगों की संख्या आदमियों में 25% और महिलाओं में 57% है। नॉर्मल हीमोग्लोबिन लेवल पुरुषों में 14 से 18 ग्राम्स पर डेसीलीटर और महिलाओं में 12 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर होता है। तो पुरुषों में 12 से कम और महिलाओं में 11 से कम ग्राम हीमोग्लोबिन को खून की कमी कहा जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको खून की कमी किन कारणों से होती है, उनके क्या लक्षण होते हैं, खून की कमी का पता किन साधारण लेबोरेटरी टेस्ट के द्वारा किया जा सकता है और इसका इलाज कैसे किया जाए, ये सब बताऊंगी। सबसे पहले खून की कमी का सबसे बड़ा कारण है हमारे शरीर में आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की कमी, जो हमें पौष्टिक आहार या हेल्दी डाइट ना खाने से संबंधित है। बच्चों के अक्सर पेट में कीड़े होने से खून की कमी हो जाती है। खाने में कमी और पेट के कीड़ों का इलाज हेल्दी डाइट और दवाइयों से आसानी से किया जा सकता है। दूसरा कारण है कोई लंबी बीमारी, जैसे typhoid, malaria, TB, kidney failure, fatty liver, arthritis और कैंसर। खून की कमी का तीसरा कारण है एप्लास्टिक एनीमिया। इसमें हड्डियों के अंदर रेड सेल्स बनना बंद हो जाते हैं। इसका कारण खाने की चीज़ों में मिले केमिकल्स जैसे रंग, प्लास्टिक्स, इंसेक्टिसाइड, प्लास्टिक के कण, कैंसर की बीमारी में रेडिएशन और कीमोथेरेपी हो सकता है। महिलाओं में खून की कमी का सबसे बड़ा कारण है प्रेगनेंसी और मासिक धर्म में बहुत ज़्यादा खून का जाना। खून की कमी का एक और कारण है हमारी जीन से संबंधित बीमारियां, जैसे थैलेसीमिया मेजर एंड माइनर और सिकल सेल एनीमिया। इसमें जो रेड सेल्स बनते हैं वो ठीक से नहीं बन पाते, जिसके वजह से वे जल्दी जल्दी नष्ट हो जाते हैं और ऐसे बच्चों को जन्म से ही खून की कमी रहती है। अब बात करते हैं खून की कमी के लक्षणों की। जिन लोगों के शरीर में खून की कमी होती है उनकी स्किन का रंग हल्का और फीका सा दिखने लगता है, जबान का रंग सफ़ेद दिखता है, नाखूनों का रंग सफ़ेद हो जाता है, कभी-कभी फेस पर सूजन दिखती है और पैरों पर भी सूजन आने लगती है। स्वभाव से ये लोग चिड़चिड़े रहने लगते हैं, बात-बात में गुस्सा हो जाते हैं, थोड़ा सा काम करने में थक जाते हैं, सांस फूलने लगती है, दिल की धड़कन बढ़ जाती है, अक्सर सिर में दर्द रहता है और बाल भी बहुत झड़ने लगते हैं। यदि खून की कमी का सही और टाइम से इलाज ना किया जाए तो इसके कारण हार्ट फेलियर और किडनी फेलियर भी हो सकती है। अब यदि आप पता करना चाहते हैं कि आपके शरीर में खून की कमी तो नहीं है, तो इसके लिए किसी अच्छी पैथोलॉजिकल लेबोरेटरी में जाकर सिंपल टेस्ट करवाने चाहिए। पहला है सीबीसी टेस्ट, यानी कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट। इस टेस्ट से आपको खून की कितनी कमी है और ये किस कारण से हो सकती है, ये पता चल जाता है। दूसरा, खास करके बच्चों का एक पैखाने या स्टूल का टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए। इससे पता चल जाता है कि खून की कमी पेट के कीड़ों के कारण तो नहीं है। तीसरा, एक सिंपल यूरिन रूटीन टेस्ट भी करवा लेना चाहिए, जिसको करवाने से यदि आपको अपनी किडनी की और डायबिटीज़ की कोई प्रॉब्लम है तो उसका पता चल जाता है। अब खून की कमी का सिंपल ट्रीटमेंट कैसे किया जाए, इसके लिए आपको रोज़ाना एक टैबलेट आयरन की, एक टैबलेट विटामिन बी ट्वेल्व की और एक टैबलेट फोलिक एसिड की कम से कम तीन महीने तक खाना खाने के तुरंत बाद खाना चाहिए। प्रेग्नेंट और गर्भवती महिलाओं को ये टैबलेट्स और इसके साथ कैल्शियम की गोली भी पूरे प्रेगनेंसी में और बेबी को दूध पिलाते समय तक खाना चाहिए। ये करने से माँ और बेबी दोनों हेल्दी रहेंगे। बच्चों को यदि पेट में कीड़े हैं तो पहले उनका कीड़े का ट्रीटमेंट करें, फिर आयरन और मल्टीविटामिन सिरप पिलाएं। इसके साथ साथ खाने में भी ऐसी सब्जियां, फल और चीज़ें खाना चाहिए जिसमें आयरन और विटामिन हो, जैसे पालक, गाजर, मटर, पत्ता गोभी, टमाटर, बीटरूट। फलों में सेब, संतरा, स्ट्रॉबेरी और आंवले में आयरन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। काले चने, राजमा, छिलके वाली दालें और अंडा, ये सब आयरन और विटामिन्स के अच्छे सोर्स हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको खून की कमी और उससे संबंधित मुश्किलों से बचना है तो अच्छा हेल्दी खाना खाएं। फल और सब्जियों को खाने और पकाने के पहले खूब अच्छी तरह से धोएं और सफाई से खाना बनाएं। बच्चों के खाना खाने के पहले हाथ धुलवाएं। प्रेग्नेंट और बच्चों को दूध पिलाने वाली महिलाएं आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की गोलियां ज़रूर खाएं। तो फ्रेंड्स, मेरे इस वीडियो से यदि आपको खून की कमी की कोई प्रॉब्लम है तो उसे डिटेक्ट करने को और उसका इलाज करने में आपकी सहायता होगी। Thank you.